Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, ठीक-ठाक होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। और आप सभी को हरे कृष्णा, राधे राधे। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं अपने लड्डू गोपाल जी का जो चंदन स्नान है कैसे करवाती हूँ। तो वैसे तो 15-20 दिन में करवा ही देती हूँ मैं उनका चंदन से और दही से स्नान, क्योंकि वो थोड़े से काले पड़ जाते हैं इसलिए। पर इस बार ही थोड़ा सा ज़्यादा टाइम हो गया क्योंकि बीच में मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, तो इस वजह से मैंने उनका जो चंदन दही से अच्छे से स्नान नहीं करवाया, तो इस करके अब वो काले हो रखे हैं, तो उनको आज मैं चमकाऊंगी। तो बस अभी सुबह-सुबह का टाइम है और मैंने पानी वानी पी लिया और अब मैं आ गई हूँ छत पर, थोड़ी देर करूँगी वॉक, उसके बाद आपको मिलती हूँ मैं नहाने के बाद। तो बस नहा भी लिया मैंने और आज मैंने डाला है सूट। वैसे जब मैं बाहर मार्केट वगैरह जाती हूँ तो कहीं जाना होता है तब मैं सूट डालती नहीं, तो घर में तो मैं लोअर टॉप ही डाल के रखती हूँ। पर मैंने सोचा चलो ये हल्का सा कॉटन का सूट है, आज यही डाल लिया जाए। तो आज मेरी रूटीन थोड़ी सी चेंज है क्योंकि आज योगा मैंने नहाने से पहले कर लिया। वैसे मैं नहा के योगा करना मुझे थोड़ा अच्छा लगता है, पर लेकिन आज मैंने सोचा चलो पहले ही कर लेते हैं। वॉक करके आई थी, उसके बाद मैंने फिर योगा भी कर लिया था, प्राणायाम भी कर लिया था। तो बस अब नहा के सीधा जाऊंगी मैं रसोई में, करूंगी बच्चों का टिफ़िन पैक और उसके बाद कराऊंगी गोपाल जी को स्नान। तो स्नान तो चाहे मैं पहले ही करा देती गोपाल जी को क्योंकि अभी काफ़ी टाइम है, पर लेकिन मैं सोच रही हूँ कि बच्चों का टिफ़िन पैक करके फिर आराम से कराऊंगी, क्योंकि आज गोपाल जी का स्पेशल स्नान है, चंदन स्नान, तो उसमें लगेगा थोड़ा सा टाइम, तो इसलिए मैंने सोचा चलो पहले टिफ़िन ही पैक कर दिया जाए। और आज मैं बच्चों के लंच के लिए आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी बना रही हूँ और ये फलियाँ भी थोड़ी सी ऐड कर दूँगी, क्योंकि स्पेशल आलू फली की सब्ज़ी जो है बच्चे थोड़ी कम ही पसंद करते हैं, इसलिए तो मैंने सोचा चलो इसमें ही आज थोड़ी सी डाल दूँगी। तो फली की जो सब्ज़ी है वो बच्चे थोड़ा कम ही पसंद करते हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा चलो आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी बना रही हूँ, इसमें थोड़ी ऐड कर दूँगी ताकि ऐसे खाई भी जाएगी। तो बस तेल गरम हो गया था, इसमें मैंने थोड़ी सी हींग और जीरा डाल के और ये जो कटी हुई सब्ज़ी थी ये मैंने इसमें डाल दिया। और अब मैं डालूँगी नमक, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ी सी काली मिर्च भी मैं इसमें डाल दूँगी। और जब भी मैं कोई सूखी सब्ज़ी बनाती हूँ तो उसमें काली मिर्च ज़रूर डाल देती हूँ थोड़ी सी, क्योंकि काली मिर्च से जो सब्ज़ी काफ़ी स्वाद बनती है इसलिए। और बस थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया इसमें मैंने और अब इसको मैं अच्छे से ढक के रख दूँगी। और बस अब साथ में मैं रायता भी डालूँगी, तो उससे पहले गोपाल जी के लिए दही निकाल लिया जाए, क्योंकि गोपाल जी को दही का भोग भी मैं लगा दूँगी और उनके स्नान के लिए भी मैंने इसी में निकाल लिया है।
और बस बाकी बचा जो है उसमें मैं डाल लूँगी रायता। तो बूंदी मैंने इसमें ऐड कर दी है, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा नमक। और ये जो दही है मैं घर में ही जमाती हूँ गाय के दूध का। तो गाय का दूध ही आता है हमारे घर। और रायता मैं इसलिए डाल लेती हूँ क्योंकि गर्मी भी काफ़ी है और सूखी सब्जी हो साथ में रायता हो तो फिर अच्छे से रोटी खाई जाती है। तो परांठे वगैरह तो लेके नहीं जाते, ना हस्बैंड लेके जाते हैं ना बच्चे, तो इसीलिए वो साथ में सूखी रोटी ही लेके जाते हैं। तो इसलिए परांठे वगैरह हमारे घर में थोड़े कम ही बनते हैं। तो जब आलू के, गोभी के या मूली के परांठे हों तो वही बनते हैं बस, और वैसे तो हम ज़्यादातर सूखी रोटी खाना ही पसंद करते हैं। तो बस सब्ज़ी तो बनने ही वाली है और इसमें मैं कटी हुई हरी मिर्च जो है वो भी डाल दूँगी। और टमाटर मैंने निकाले थे डालने के लिए पर मैंने डाले नहीं इसमें, तो ऐसे ही ये जो है टिफ़िन के लिए सही रहेगी सब्ज़ी। और साथ में ही बस अब मैं फुलके भी उतार लूँगी। तो पहले हमारे घर में बहुत परांठे बनते थे, सुबह तो बनते ही थे, कभी मन करता था दोपहर में बना लेते थे, कभी मन करता था तो रात में भी बना के हम खा लेते थे। और पिछले कुछ सालों से जो हमने परांठे खाना बंद कर दिए हैं, बंद तो नहीं कहेंगे, कभी-कभी बन भी जाते हैं, हस्बैंड ने खाने हो या बच्चों ने, तो कभी उनका मन करता है तो बना देती हूँ, वैसे मैं नहीं खाती। तो मैं जब आलू के गोभी के परांठे भी बनाती हूँ तो अपने लिए स्टफ़ रोटी बना लेती हूँ, क्योंकि रोटी कहेंगे अगर तलेंगे तो परांठा हो जाएगा, तो मैं खाली ऐसे ही सेक के और उस पर जो देसी घी लगा के और फिर खा लेती हूँ, तो वो भी काफ़ी टेस्टी लगता है, ऐसी बात नहीं है। तो बस सब्जी तो बन गई है, बस दो मिनट के लिए और इसको मैं ढक के रख दूँगी और फिर कराऊँगी गोपाल जी को स्नान। तो टाइम भी काफ़ी हो गया है क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि रूटीन आज मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया, योगा पहले कर लिया और अभी पूजा मुझे करनी है। तो चलो कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत चेंज भी करना चाहिए क्योंकि कभी मन होता है ये काम पहले कर लिया जाए और ये वाला बाद में कर लिया जाए, तो ऐसे चलता ही रहता है। रूटीन कोई एक जैसी नहीं रहती, सभी की चेंज होती रहती है। और बस मंदिर मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है, बर्तन भी मैं धो के ले आई हूँ पूजा के। और गोपाल जी के जल में मैं थोड़ा सा गंगा जल डालूंगी स्नान वाले पानी में, और सूरज देवता जी को जो मैं जल चढ़ाती हूँ उसमें भी गंगा जल डाल लेती हूँ। तो सूरज देवता जी को जल मैं चढ़ा के आ गई हूँ और अब कराऊंगी गोपाल जी को स्नान। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्रों का जाप करते हुए। तो सबसे पहले मैंने गोपाल जी को थोड़े से जल से स्नान करवाया, उसके बाद दही लगाया और उसके बाद अष्टगंध चंदन। तो बस इसी से थोड़ी सी गोपाल जी की मसाज करेंगे और गोपाल जी अच्छे से चमक जाएंगे। और अष्टगंध चंदन की जगह आप गोपी चंदन भी ले सकते हो, हल्दी भी ले सकते हो, या फिर कोई भी चंदन हो आपके पास तो आप वो दही में मिक्स करके बस गोपाल जी को थोड़ा सा रब करेंगे हल्के हाथों से और गोपाल जी अच्छे से चमक जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने शालिग्राम ठाकुर जी को भी चंदन से दही से अच्छे से स्नान करवा दिया है। और अब मैं कन्नू को कह रही हूँ थोड़ा सा जल डालने के लिए। कन्नू भी नहा धो के तैयार हो गई थी स्कूल जाने के लिए, पर लेकिन आज इसकी छुट्टी हो गई है।
तो फिर मैंने कहा चल मेरी हेल्प कर, थोड़ा सा पानी डाल, क्योंकि मेरे हाथों पे चंदन चंदन हो गया था, तो इसलिए। तो ये अष्टगंध चंदन है, तो ये हाथों में थोड़ा सा कलर सा लग जाता है इसका। तो ये देखिए गोपाल जी कितने अच्छे से चमक गए हैं, साफ़ हो गए हैं। और अगर आपके मंदिर में और भी पीतल के विग्रह हों तो आप उनको भी ऐसे ही साफ़ कर सकते हो। तो कई लोग क्या करते हैं, पीताम्बरी से साफ़ करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि पीताम्बरी जो पाउडर होता है वो केमिकल वाला होता है। तो केमिकल का जो इस्तेमाल अपने विग्रहों पे या बाल गोपाल पे बिल्कुल ना करें, क्योंकि पीताम्बरी पाउडर जो है वो तांबे पीतल के बर्तन साफ़ करने के लिए, ना कि देवी देवताओं की विग्रह या मूर्ति साफ़ करने के लिए। तो आप विग्रह पर बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें पीताम्बरी का। और मैं तो पीताम्बरी अपने जो मंदिर के पूजा के बर्तन हैं उन पे भी नहीं करती, मैं तो अपने घर में ही सॉल्यूशन बना के जो तांबे पीतल के जो बर्तन होते हैं उनको साफ़ करती हूँ। तो अगर आप जानना चाहते हो कि मैं कैसे सॉल्यूशन बना के अपने मंदिर के पूजा के जो बर्तन हैं तांबे पीतल के वो कैसे साफ़ करती हूँ, तो इस वीडियो के एंड में मैं एंड स्क्रीन लगा दूँगी उस वीडियो की, तो आप उसको टच करके वो वीडियो देख सकते हो। काफ़ी आसान तरीका है तांबे पीतल के बर्तन साफ़ करने का। तो लीजिए हमारे छोटे से बिहारी जी भी हो गए हैं तैयार, नहा के स्नान करवा के अपना। तो अभी इनको विराजमान कर देते हैं, ये भी अच्छे से चमक गए हैं। तो अभी इनका चंदन से श्रृंगार होगा, उससे पहले ये जो कटोरी है इनकी मैं धो लूँ, क्योंकि ये फिर भोग के लिए चाहिए है। तो ये जो गोपाल जी के स्नान वाला पानी है तो ये काफ़ी चंदन और दही हो गया इसमें, तो इसको मैं तुलसी जी में न डाल के दूसरे प्लांट में डाल आती हूँ पहले, क्योंकि ये गिर जाएगा नहीं तो, और थोड़ा सा गिर भी गया था मुझसे इसलिए। तो बस अब ये गोपाल जी का श्रृंगार कर देते हैं और देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। एक ही बार में ज़्यादा भी इनको रगड़ना नहीं पड़ता, ये नहीं है कि ज़ोर ज़ोर से इनको रगड़ेंगे तो तभी साफ़ होंगे। और बस इनको ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्के हाथों से इनकी मसाज करें हल्के हल्के से, और ये वैसे ही चमक जाते हैं। तो बस इनका चंदन से श्रृंगार भी हो गया और काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। इनको विराजमान कर दिया जाए, अब अब श्रृंगार कर दिया जाए बिहारी जी का। तो ये देखिए गोपाल जी के जल में आज मैं केवड़ा जल भी डालना भूल गई, तो ये अंदर रखा हुआ था तो इसलिए भूल गई, अगर सामने होता तो मैं डाल लेती। तो बस अब गोपाल जी को ये हार पहना दिया जाए, छोटा सा हार पहना दिया मैंने इनको, बांसुरी दे दी जाए बिहारी जी को भी।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
जय श्री राम श्री राम।
तो मेरे पास एक कमेंट आया था पिंकी तिवारी जी का, तो उन्होंने कहा था कि दीदी आप सावन के सोमवार पर वीडियो बना के अपलोड करें अपने चैनल पर। तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगी, बाकी तो गोपाल जी जाने, तो अपनी तरफ से कोशिश करूँगी वीडियो में डालने की। और वैसे मैंने सावन के सोमवार के लिए क्या-क्या पूजा सामग्री चाहिए होती है, तो उस पर मैंने वीडियो अपलोड करी हुई है अपने चैनल पर। अगर आपने वो नहीं देखी तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो, नहीं तो इस वीडियो के एंड में मैं एंड स्क्रीन लगा दूंगी, फिर आप टच करके भी उसको आसानी से देख सकते हो कि क्या-क्या सामग्री हमें चाहिए होती है शिवलिंग पे चढ़ाने के लिए।
जय जय।
तो चतुर्मास भी चल रहे हैं, सावन का महीना भी चल रहा है, तो चतुर्मास की, सावन के महीने की आप सभी को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो वैसे तो जो भी शुभकामनाएं देनी होती है तो मैं अपने चैनल पे वीडियो अपलोड कर देती हूँ, शॉर्ट वीडियो अपलोड कर देती हूँ। तो जैसे ही मैं रूटीन से हटी हूँ, जैसे कि आपको पता ही है, तो थोड़ा सा उसी रूटीन में आने में टाइम लगता है। तो बस कोई बात नहीं, इस वीडियो में मैंने आपको चतुर्मास की भी, सावन के महीने की भी शुभकामनाएं दे दी। और अब मैं कर लूँगी अपने नित्य पाठ जो भी मुझे करने होते हैं। तो बस यहीं तक थी आज की ये वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए मेरे चैनल को, और कमेंट बॉक्स में अपने अच्छे अच्छे सुझाव देना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।